जय श्री राम सभी भक्तों को जय माता की। फिर एक नई वीडियो के साथ हाजिर हो गए हैं और आज की जो हमारी वीडियो है इसमें आप बताइए bajrang baan ka paath के बारे में आज की वीडियो रहेगी कि कोई ऐसा अनुभवित कुछ ऐसा जो आपने खुद ने जो है ऑब्जर्व किया हो, आपने जाना हो कि बजरंग बाण के अंदर इतनी शक्ति है, उसका किस तरह से पाठ का प्रयोग किया जा सकता है। तो आज की वीडियो इसी विषय पे होने वाली है, हमारे साथ अंत तक बने रहिए, तभी आपको सारी वीडियो समझ भी आती है। वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करें, Share करें, कमेंट करें। चैनल पे नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, साथ में जो है आपको इंस्टाग्राम और Facebook पर भी जरूर फॉलो कर लें। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। जय श्री राम।
जय श्री राम, जय श्री बालाजी महाराज, जय माता की। क्या होता है कि जब हम सही चल रहे होते हैं तो कोई व्यक्ति, हम हम तो बिल्कुल सही चल रहे हैं, जैसे रोड पे बिल्कुल सही चल रहे होते हैं, तो कोई व्यक्ति हमारे में आकर ठोक देता है। हमें तो पूर्ण रूप से ज्ञान दिया जाता है कि हाँ भाई आपने इतना एक्सीलेटर देना है, ये ये गियर लगेगा, इस वक्त पे दूसरा गियर गाड़ी मांगेगी, इसके बाद तीसरा गियर मांगेगी। इसी प्रकार से आपके जीवन में आप बिल्कुल स्मूथली चल रहे होते हो, बिल्कुल अच्छा चल रहे होते हो, बहुत अच्छे रन ट्रैक पे होते हो, तो उस दौरान कोई ऐसे शख्स जो आपके जीवन में आपकी लाइफ को खराब करने के लिए, इंटरमेट करने के लिए, लाइफ के अंदर डिस्टर्बेंस करने के लिए कहीं ना कहीं से कूद जाते हैं। इसी प्रकार से आज मैं बजरंग बाण का एक सिद्ध प्रयोग आपको बताऊंगा। एक भगत के साथ ऐसा ही हुआ, उसकी जॉब के अंदर बार बार कोई जो उसके जॉब के साथ के व्यक्ति थे वो बार बार वो पूजा पाठ करता था और मस्तक पर सिंदूरी तिलक लगा के जाता था, तो उसका कमेंट पास करते थे, बार बार बोलते थे कि हाँ भाई ये क्या है, ये तो आ गया बाबा आ गया, ये तो ये आ गया, तो संत हो गए। और कुछ बाबों पे सीरियल भी निकली थी जो आपने देखा होगा, तो उसको भी बाबा के रूप में बोलने लग गए कि तू ये तिलक लगाता, ताकि वो अपनी संस्कृति को भूल जाए। ऐसा कमेंट पास किया, लेकिन उसने बर्दाश्त किया, बार बार बर्दाश्त किया। फिर वो एक दो लफ्ज जैसे भक्त से बर्दाश्त नहीं होता तो उन्होंने भी बोल दिया कि क्योंकि है तो इंसान ही, कब तक बर्दाश्त करेगा भाई, तुम ऐसे पास ना करेगा। तो थोड़ी बहुत ही डिस्टर्बेंस हो गई कई लोगों के भी साथ, एक व्यक्ति के साथ उस वक्त। अब उसने हाथ तंग आकर बाबा के आगे फरियाद लगाई कि बाबा मेरे साथ ऐसे ऐसे अत्याचार हो रहा है। अब बाबा से फरियाद लगाई, बाबा से बार बार सोचा कि क्या करूं बाबा, कुछ ऐसा रास्ता दिखाइए जैसे उसको एहसास हो सके कि मेरे साथ गलत कर रहा है तू, तूने ये कार्य जो मेरे साथ गलत किया है। मैं किसी परिस्थिति में, जैसे कई बार व्यक्ति लेट पहुंचता है तो उसके बॉस को शिकायत लगा देना, किसी कारणवश शिकायत लगा देना, बार बार इस भावना से देखना, चुगली करना, ये कई लोगों के कारण होते हैं, उंगली करने के कार्य होते हैं कईयों के। तो उससे क्या होता है कि देखो वो परमात्मा देख रहा होता है किसी न किसी रूप में जरूर अपने भक्त के साथ। जब कोई भी भक्त सच्चे मन से भगवान की पूजा याचना करता है, तो उसके साथ एक औरा शक्ति होती है। ये मैंने आपको अक्सर ये बात बताई है। जब नित्य नेम हमारी पूजा जब चलती है तब वो शक्ति हमारे साथ चलने लग जाती है। अब जब जब आप, क्योंकि जो हनुमान जी हैं वो मर्यादा पुरुषोत्तम प्रभु श्री राम उनके इष्ट देव हैं। आपको पता है कि चाहे कलयुग हो चाहे घोर कलयुग हो, उन्होंने हर कार्य को मर्यादा में रहकर ही किया है। तो उसी प्रकार से क्या है कि जब देखो किसी का पाप का घड़ा भर गया, जिस प्रकार से शिशुपाल का सौ गालियों तक माफ, माफी दे दी थी कि तेरी सौ गालियों तक तुझे कुछ नहीं कहा जाएगा, लेकिन जहां एक सौ एक हो गई फिर मेरा सुदर्शन भी नहीं रुकेगा। इसी प्रकार से जब किसी का पाप का घड़ा भर जाता है और भक्त की पुकार बाबा स्वयं सुनते हैं। हमने उस एक, एक ही पाठ उसको बताया कि bajrang baan ka paath कीजिए, आप bajrang baan ka paath कीजिए। जो प्रयोग मैंने उस भक्त को बताया था आज वो प्रयोग आपको बता रहा हूं। लेकिन जब इस प्रयोग का इस्तेमाल करना जब आपके साथ अति हो जाए, और अगर आपने वो अति का पाप का घड़ा ना भरा हो तो इस प्रयोग को मत करना, तो ये प्रयोग गलत सिद्ध भी हो सकता है।
अत्याचार और
आपने क्या करना है, एक गाय का उपला लेना है। उस उपले के अंदर जब आप गाय का गोबर लेके आओगे, उसके अंदर आपने भीमसेन कपूर जो है उसको पीस कर उस उपले में डाल देना है और उसको सुखा देना है। उसमें से सारी खुशबू उड़ जाएगी जब आप उसको धूप में सुखाओगे। तो आपने धूप में उसको सुखा देना है। वो उपले जो है आपके सात उपले, ये सात दिन का प्रयोग है और सात बार ही bajrang baan ka upyog है। तो आपने फिर दोबारा फिर एक भीमसेन कपूर लेना है और थोड़ी सी ओरिजिनल गूगल लेनी है। जिस भक्त ने, जिस व्यक्ति ने आपको तंग कर रखा है उसके नाम से आपने क्या करना है, एक भोजपत्र लेना है। पंसारी से भोजपत्र मिल जाता है। अनार की कलम लेनी है और अष्टगंधक शाही वो भी पंसारी से मिल जाती है। उस व्यक्ति का नाम लिख लेना है और आपने क्या करना है, नाम लिखने के बाद हनुमान जी महाराज के श्री चरणों में उस पर्ची को रख देना है। जो व्यक्ति आपको तंग कर रहा है, आप किसी का बुरा नहीं कर रहे हो, ये कार्य बुरे के लिए नहीं मैं बता रहा हूं आपको, ये सिर्फ एहसास करवाने के लिए बता रहा हूं। सामने वाला व्यक्ति अपनी राह पे चला जाए सही ढंग से, नहीं जाएगा तो उसको वो हम जिस जो हमारे इष्ट देव है वो बजरंग बली हैं, तोड़ देते हैं दुश्मन की तली। तो इस बात को याद रखें कि जो व्यक्ति गलत कार्य करता है उसको वैसा ही प्रभाव पड़ता है।
रिजल्ट
अब रात्रि को जैसे ही उन्होंने पर्ची रखी, पर्ची रखकर कार्य करो और रात्रि के समय ये कार्य करना है आपने 12 बजे के करीब। आपने बजरंग बाण के पाठ उठा लेना है, चौमुखा दीप हनुमान जी के आगे प्रज्वलित करना है और जब आप पाठ करोगे वो गाय का जो उपला है उसको गैस पर सुगला लेना, उसको गैस पर सुगला लेना और जलाने के बाद फिर कपूर से, भीमसेन कपूर से थोड़ी थोड़ी आहुति देते रहना और पढ़ना, निश्चय प्रेम प्रीति ते विनय करे सम्मान ते के कारण सकल शुभ सिद्ध करे हनुमान।
जला ले।
जय हनुमंत संत हितकारी, सुन लीजिए प्रभु अर्ज हमारी, जन के काज विलंब न कीजिए, आतुर दोही महासुख दीजिए। इस प्रकार से उग्र रूप में आपने bajrang baan ka paath करना है। और bajrang baan ka paath करना है तो उसमें लास्ट टाइम पे आपने एक संपुट लगाना है कि राम, आपने क्या बोलना है कि हे प्रभु मैं आपको राम जी की सौगंध नहीं दे रहा हूं। लास्ट टाइम पे ये बोलना है, प्रार्थना करनी है। सिर्फ मैं ये चाहता हूं कि जिसकी पर्ची आपके मैंने चरणों में रखी है उसे एहसास हो जाए, आज की रात्रि उसे एहसास हो और वो अपनी जिब्या या पे उसकी जिब्या पे स्तंभित हो जाए, या वो अपना कार्य है मेरे प्रति सोचना बंद कर दे, अपने ट्रैक अलग कर दे। मैं आपको बताता हूं कि पहले दिन का प्रयोग किया, रात्रि को उसको अपने आप ही एहसास हो गया। कहते कि जब बद्दुआ सच्ची आत्मा से निकलती है ना तो वो कहीं ना कहीं बजा के आती है जरूर। और जिस इष्ट की आप आराधना कर रहे हो वो सच्ची आत्मा का ही है। जिस सच्चे मन से उस भक्त ने bajrang baan ka paath किया, उसकी आत्मा कुलपी हुई थी, आंसुओं की, आंसुओं की धाराएं उसकी बह गई थी, क्योंकि कोई आदमी किसी से अति हो जाता है, तंग हो जाता है। माना मैं बुरा नहीं हूं, लेकिन तू मुझे बुरा होने पर मजबूर कर रहे, लेकिन मेरे इष्ट आराध्य मुझे बुरा करने पर मजबूर नहीं कर रहे, लेकिन मेरा बाबा का इतना समर्थ जरूर है कि इस दिन उन्होंने आपके ऊपर उंगली उठा दी, ये बात याद रखना, उन्हें धरती पर बचाने वाला कोई नहीं मिलेगा। तो जैसे ही उसने bajrang baan ka paath शुरू किया, पहली रात्रि से ही उसको बांदरों के सपने आने लगे कि रात भर सपने में उसको बांदर ही बांदर दिखाई दे रहे हैं और कहीं ना कहीं से उसको बंदर नोच रहे हैं, वो भाग रहा है और बाद में एक खाई से कभी नीचे गिर रहा है। ऐसा बाबा ने कार्यक्रम किया कि समझ ही नहीं आया। हींग लगी फटकरी, रंग चोखा ही चोखा। अब सवेरे आकर जब जैसी वो ऑफिस में आता है और उसी समय उसके प्रति वो जो आंखें थी वो बदलने लग गई। उस तिलक को देखकर, उस भगवे तिलक को देखकर वो आंखें बदलने लग गई और कहीं ना कहीं धीरे धीरे प्रभाव आने लगा। अब प्रभाव आ गया, दूसरे दिन फिर किया, फिर इस प्रकार का प्रभाव उसको भयभीत रहने लगा। फिर वो यूट्यूब पर वीडियो देखने लग गया। ये कहानी उस भक्त, उस बंदे को बाद में वो बताएगा सारी।
तो जब जाकर उसने तीसरा चौथा दिन हुआ, उस भक्त से बोला, देख मेरे से गलती हो गई, कहीं ना कहीं मुझे बाबा एहसास दिला रहे, मुझे कई दिन से वानर दिखाई दे रहे हैं, हनुमान जी दिखाई दे रहे हैं, मुझे एहसास हो गया भाई मुझसे गलती हो गई है, कोई ना कोई, अब मुझे ये बता कि मैंने जो गलती करी है शायद ये तेरे को मैं बोला हूं, जो ये काम किया उसी के कारण है। देखो किसी का नुकसान नहीं हुआ, सामने वाला कोई मृत्यु को प्राप्त नहीं हुआ, उसने कोई गलत नहीं किया, अपने इष्ट आराध्य की कृपा से ही सब कार्य किया।
ऐसा
उन्होंने कहा कि हनुमान जी का प्रसाद बांट दे इस मंगलवार के दिन, और क्या आप माफी मांग कि कभी भी किसी के मानो धर्म पे, बेशक तू भी हिंदू है लेकिन मैं तिलक लगा रहा हूं, वो मेरे अंदर की फीलिंग है, भगवान के प्रति क्या है मैं जानता हूं, मेरे भाव है, मेरे भावों को आप कैसे जान सकते हो, वो तो मेरा बाबा जानता है, मैंने उनसे दिल क्यों लगाया है।
भाव
तो अगर आपके साथ भी ऐसी बात हो रही है, जिस प्रकार से उसने उसको सारी बात बताई, विस्तार से सारी बातों का बारे में बताया कि मेरे साथ ऐसे ऐसे हो रहा था, लेकिन जिसने कार्य किया उसने कुछ नहीं बताया। सातवें दिन तक तो बाबा ने नौबत ही नहीं आने दी, पहले ही ये कार्य कर दिया। लेकिन याद रखना, आपने सच्चे मन से अपने इष्ट का ध्यान करना है। बजरंग बाण में वो अद्भुत ऊर्जा है, वो अद्भुत शक्ति है, जब वो बाण तरकश पे आ जाता है और जिसके हृदय में नेक कार्य होता है और अंदर कुछ ऐसी करुणा भरी हुई होती है, अपने इष्ट के प्रति पूर्ण रूप का समर्पण होता है, तो वो बाण छोड़ना नहीं पड़ता, अपने आप छूट जाता है। और वो कहने की आवश्यकता नहीं पड़ती। अगर अपने इष्ट को भी बार बार कहने की आवश्यकता पड़ेगी तो फिर फायदा ही क्या। ये देखिए, बाण उसने छोड़ा ही नहीं, सात दिन पूरे नहीं हुए उस बाण को, और उसके दो दिन में ही रिजल्ट मिल गया।
दो दिन में रिजल्ट आए।
तो बजरंग बाण का ये चमत्कारी प्रयोग मैंने आपको बताया है। सच्चे मन से अपने इष्ट पे पूर्ण रूप से विश्वास रखिए।
अच्छा, जो सात दिन लगातार करेंगे उसके बाद उस राख का क्या करना है? जो राख बचे?
जिस दिन सातवां दिन होगा उस दिन आपने उस राख को, जो राख रोज इकट्ठी हो रही है, वो रात्रि को जब राख हो जाती है, उसी दिशा में, जिस दिशा में आपका व्यक्ति रहता है, आपने हाथ में लेकर तीन फूक मारनी है उसी के नाम लेकर। उसके बाद आपने ये लगातार सातवें दिन भी यही प्रयोग करना है। फिर उस राख को आपने क्या करना है, एकत्रित कर कर, इकट्ठा कर कर आपने क्या करना है, बहती दरिया में उसका नाम लेकर प्रवाहित कर देना है। या तो वो आपका राह मोड़ जाएगा, या कहीं और चला जाएगा, या आपकी लाइफ में कभी डिस्टरबेंस नहीं करेगा। तो बोलिए जय सीताराम, जय श्री बालाजी, जय माता।